नमस्कार, BYJU'S exam prep IAS Hindi platform पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की बड़ी खबर में हम लोग बात करेंगे संत कबीर दास की और उनका भक्ति आंदोलन में क्या योगदान था। तो दोस्तों, कबीर दास, उनके दोहे जो कि आज भी प्रासंगिक हैं, तो हम लोग उनकी जीवनी के बारे में बात करेंगे। उनको समाज सुधारक के रूप में जाना जाता है, तो क्यों जाना जाता है, इन सब बातों की चर्चा करेंगे, साथ साथ भक्ति आंदोलन में उनके योगदान की। तो दोस्तों, संत कबीर दास एवं भक्ति आंदोलन यानी कबीर दास जी सदैव लोगों को अच्छे विचारों को ग्रहण करने के लिए प्रेरित किया करते थे। वह एक साधारण जीवन जीने वाले व्यक्ति थे। उन्होंने जीवन भर मूर्ति पूजा और धार्मिक कर्म कांड का पुरजोर विरोध किया। उन्हें हिंदू धर्म से जुड़े पंडितों और मुस्लिम धर्म से जुड़े मौलवियों दोनों के ही कर्म कांड उचित नहीं लगते थे। वह सदैव समाज के लोगों को आडंबरों से मुक्त जीवन जीने की सलाह दिया करते थे। वह लोगों को उनकी स्थानीय भाषा में विचारों का आदान प्रदान करने को भी कहा करते थे। साथ ही वह सदाचार और अहिंसा के गुणों का पालन भी किया करते थे। तो दोस्तों, ऐसे थे कबीर दास। तो कबीर दास, आज इनके बारे में हम क्यों चर्चा कर रहे हैं? तो दोस्तों, आज उनकी जयंती मनाई जा रही है, यानी 14 जून 2022 को संत कबीर दास की जयंती मनाई जा रही है। दोस्तों, इनके जन्म दिवस के बारे में बहुत सारी किंवदंतियां हैं। तो कबीर दास जी की जयंती हिंदू चंद्र कैलेंडर के अनुसार ज्येष्ठ पूर्णिमा की तिथि। तो दोस्तों, आज पूर्णिमा है, तो यही कारण है कि आज उनकी जयंती मनाई जा रही है। कबीर दास जी हिंदी साहित्य की 15वीं सदी को अपनी रचनाओं के माध्यम से श्रेष्ठ बना दिया था। वह न केवल एक महान कवि थे, बल्कि समाज सुधारक और समाज में व्याप्त अंधविश्वासों, कुरीतियों, पाखंड के खिलाफ उन्होंने अपनी आवाज बुलंद की थी। और कबीरदास जी वैसे तो भक्तिकाल की निर्गुण शाखा से संबंध रखते थे, लेकिन उनके द्वारा कहे गए वचनों का पालन आज भी समस्त धर्म के लोग किया करते हैं, यानी आज भी उनके यह दोहे वह प्रासंगिक हैं। तो दोस्तों, अगर हम उनकी जीवनी के बारे में बात करते हैं, कबीरदास जी के जीवन के बारे में, तो दोस्तों कबीरदास जी का जन्म तेरह सौ अट्ठानवे में कहा जाता है कि एक ब्राह्मणी के गर्भ से उनका जन्म हुआ था, लेकिन उन्होंने लोक लाजवश उसे लहरतारा नामक तालाब के पास फेंक दिया था, जो कि नीरू तथा नीमा नामक जुलाहे उधर से गुजर रहे थे, तो उन्हें यह बच्चा प्राप्त हुआ और यही बच्चा आगे चल के संत कबीर दास कहलाया। दोस्तों, कबीर के काशी के जन्म का प्रमाण इनके इस दोहे में भी मिलता है। चौदह सौ पचपन साल गए, चंद्रवार एक ठाट ठहे, जेठ सुदी बरसायत को पूर्णमासी तिथि प्रगट भय, यानी पूर्णमासी के दिन उनका जन्म हुआ था। घन गरजे दामनी दमके, बूंदे बरसे झर लाग गए, लहर तालाब में कमल खिले, तह कबीर भानु प्रकट हुए। तो यानी लहर तारा नामक तालाब के पास उनको नीरू तथा नीमा नामक जुलाहे ने बच्चे को प्राप्त किया था और वही बच्चा बड़ा होकर के संत कबीर दास के रूप में जाना गया। दोस्तों, इनकी मृत्यु मगहर में हुई थी, 1518 में माना जाता है। हालांकि इनकी मृत्यु के बारे में भी अभी विद्वानों में एक मत नहीं है। तो इनकी मृत्यु के विषय में कहा जाता है कि अपने जीवन के अंतिम दिनों में कबीर दास जी काशी के मगहर चले गए थे, क्योंकि उस समय ऐसी मान्यता थी कि जो व्यक्ति काशी में प्राण त्यागता है उसे स्वर्ग मिलता है और जो व्यक्ति मगहर में आखिरी सांस लेता है वह नरक पाता है। परंतु कबीर दास जी इस मान्यता को तोड़ने के उद्देश्य से मगहर चले गए और जहां इन्होंने 1518 में अपने प्राण त्याग दिए। और उनकी इस मृत्यु संबंध में एक दोहा प्रचलित है, जौ काशी तन तजय कबीरा तो रामय कौन निहोटा। हालांकि कुछ लोगों का मानना है कि कबीर दास के शत्रु नहीं चाहते थे कि वह काशी में प्राण त्यागे, इसलिए उनके शत्रुओं ने ही उन्हें मगहर भेज दिया था। तो वहां उनकी मृत्यु के बाद हिंदू और मुस्लिम समुदाय के लोगों ने इनके अंतिम संस्कार को लेकर कुछ कहा सुनी हो गई थी, क्योंकि जहां मुस्लिम समाज के लोग इनके शरीर को दफनाना चाहते थे, वहीं हिंदू धर्म के लोग इनको हिंदू मान्यता के अनुसार जो है इनका क्रियाकर्म करना चाहते थे। तो दोस्तों, ऐसे थे संत कबीर दास जी। इनके बारे में विभिन्न इनकी रचनाओं की बात किया जाए तो इनकी रचनाओं का जो संग्रह है वह बीजक कहलाता है। तो इसके, इसको तीन रूप हैं, साखी, सबद और रमैनी। और इसके अलावा कबीर दास की रचनाओं में बहत्तर संग्रह मौजूद हैं, जिसमें कबीर ग्रंथावली, कबीर दोहावली, रामसार, ज्ञान सागर, अलिफ नाफा, रेखता, उग्र गीता, कथनी, कबीर की वाणी आदि कबीर दास जी के वाणी में लिखी गई है। दोस्तों, भक्ति आंदोलन में कबीर का योगदान। तो दोस्तों, आंदोलन की जो शुरुआत थी भक्ति आंदोलन की छठवीं सातवीं शताब्दी ईस्वी के आसपास तमिल क्षेत्र में अलवार तथा नयनार वैष्णव और शैव कवियों की कविताओं के माध्यम से शुरू की गई थी और यह लोकप्रिय काफी हुई। तो दोस्तों, भक्ति आंदोलन वह आंदोलन है जिसमें भागवत धर्म के प्रचार और प्रसार के परिणाम स्वरूप भक्ति आंदोलन का सूत्रपात हुआ था। तो भक्ति आंदोलन ने जन सामान्य को सम्मानपूर्वक जीने का रास्ता दिखाया था, आत्मगौरव का भाव जगाया और जीवन के प्रति सकारात्मक आस्थापूर्ण दृष्टिकोण विकसित किया। तो दोस्तों, कबीरदास जी अपने दोहे के माध्यम से भक्ति आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाए थे। सोई आंसू साजना, सोई लोक बिड़ाही, जे लोइण लोई चू तो जानो हित हियाई। तो इसका मतलब क्या हुआ? तो दोस्तों, इसका अर्थ यही है कि कबीर का मूल्यांकन उनकी इस करुणा के आधार पर करना चाहिए जो समस्त मानवता के प्रति थी, किसी एक व्यक्ति विशेष के प्रति नहीं थी। यह दोहा समस्त मानवता की ओर इंगित कर रहा है, यानी चुपचाप खा पीकर चैन से सोने वाले इस संसार की सदियों की इस नींद पर, इस जड़ता पर, अन्याय को चुपचाप सहने की आदत पर और भविष्य के प्रति उदासीनता की सोच पर कबीर रात रात भर जागते और आंसू बहाया करते थे। सोई आंसू साजना, याद रखेंगे तो यह इनके दोहे आज भी प्रासंगिक हैं। कबीर को केवल दार्शनिक निर्गुण ब्रह्म के प्रतिपादक, समाज सुधारक, हिंदू मुस्लिम एकता समन्वय के पुरोधा तथा एक संत के रूप में देखना कबीर के साथ अन्याय करना होगा। दोस्तों, उनका यह दोहा, सुखिया सब संसार है, खावे और सोवे, दुखिया दास कबीर है, जागे और रोवे। यानी यहाँ कबीर जाग रहे हैं और रो रहे हैं, शेष सब खा रहे हैं और सो रहे हैं। यानी कबीर का यह जागना और रोना बहुत ही महत्वपूर्ण है। वास्तव में कबीर दास देश के सांस्कृतिक नवजागरण के अग्रदूत थे। तो दोस्तों, यह दोहा भी महत्वपूर्ण हो जाता है यह सर्व कल्याण के लिए। इसी तरह से एक दोहा और हम उदाहरण के स्वरूप लेंगे कि पोथी पढ़ जगमुआ पंडित भया न कोय, ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। यानी इस प्रेम की अर्थ व्यंजना काफी गहरी है। यानी इसका आधार ही आप देख सकते हैं ईमानदार संवेदन है, यानी जो आचार और विचार की मैत्री के लिए आवश्यक है। यानी कबीर प्रेम को कई तरह से परिभाषित करते हैं। तो इस दोहे से यही बात निकल कर आ रही है कि ढाई आखर प्रेम का, यानी आपसी प्रेम, सौहार्द, व्यवहार हम लोगों का कैसा है, किस प्रकार करना चाहिए, इस दोहे के माध्यम से कबीरदास जी ने बताया है। तो दोस्तों, निष्कर्षतः हम यही कह सकते हैं कि कबीर मध्यकाल के बहुत बड़े विचारक एवं समाज सुधारक कवि थे और साहित्य के इतिहासकारों और आलोचकों ने उनके काव्य का मूल्यांकन करते हुए इस तथ्य का प्रतिपादन भी किया है। तो कबीर को ऐतिहासिक संदर्भ में विश्लेषित करें तो वे तात्कालिक परिस्थितियों से प्रतिबद्ध दिखाई देते हैं, यानी वर्तमान परिस्थितियों में भी उनके दोहे प्रासंगिक नजर आते हैं। उनकी यह प्रतिबद्धता उस समय की जागरूकता से जुड़ी हुई है। तो इस तरह से कह सकते हैं कि वे समाज के विभिन्न शिथिल परंपराओं, रूढ़ियों, जाति पाति को समाप्त कर स्वस्थ समाज की रचना कर चाहते थे और इसी कल्पना में कबीर कहीं-कहीं क्रांतिकारी रूप में सामने आते हैं। तो इनके दोहे आप लोग जरूर देखेंगे। तो इस तरह से आज का अंक समाप्त करते हैं। आशा करता हूं कि दोस्तों आज का भी वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें। साथ-साथ कमेंट भी जरूर करें। धन्यवाद।